हे गाइस, कैसे हो आप लोग। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं NDA NA first 2024 वाले बैच के बारे में, जिसको लेकर आपका काफ़ी ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि सर Online Form कब आएंगे, इस बार एज क्राइटेरिया क्या रहने वाला है, हमारा एग्ज़ाम कब होगा, Eligibility Criteria क्या रहेगा, आप इसको लेकर वीडियो बनाइए। तो भाई वीडियो आपके लिए आ चुका है, सभी जानकारी एक ही वीडियो में हम आपको देंगे स्टेप बाय स्टेप। तो प्लीज़ वीडियो पूरा देखिए, इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाला है। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं कराया तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल पर नहीं हो पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। अब बात करते हैं दोस्तों एनडीए के बारे में, तो ध्यान दीजिए NDA NA examination first 2024 वाले बैच की डिटेल आ चुकी है। और हम आपको बता दें जो आपका जो नोटिफिकेशन आने वाला 20 दिसंबर को आने वाला है। जी हाँ, आपने सही सुना दोस्तों, एनडीए फर्स्ट 2024 का नोटिफिकेशन जो आएगा वो 20 दिसंबर को आने वाला है, यानी कि 20 दिसंबर को डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और एक ज़रूरी बात हम आपको बता दें, 20 दिसंबर से आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे एनडीए के लिए। मेल फीमेल बोथ दोनों अप्लाई कर सकते हैं। 100 रुपये फॉर्म की फ़ीस रहने वाली है। आप भारत के किसी भी राज्य से आते हैं अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, दोनों अप्लाई कर पाएंगे, मेल और फीमेल। और हाँ दोस्तों, इसका लास्ट डेट आ चुका है 9 जनवरी 2024, इसका लास्ट डेट रहने वाला है। तो काफ़ी टाइम मिलेगा आपको अप्लाई करने के लिए। अप्लाई करते समय कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए हम वीडियो बनाएंगे दोस्तों, आपको बताएंगे, बस आप चैनल पर ऐसे ही बने रहना। तो भाइयों 20 तारीख को नोटिफिकेशन आ जाएगा, 20 दिसंबर से आप दोस्तों रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस है 100 रुपये, महिला पुरुष दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट इसका दोस्तों 9 जनवरी 2024 से रहने वाला है और आपकी Exam Date आ चुकी है। इस बार जो आपका एग्ज़ाम होगा एनडीए फर्स्ट का दोस्तों 21 अप्रैल को होने वाला है, ठीक है, क्लियर हो चुका है दोस्तों। एनडीए फर्स्ट का जो एग्ज़ाम होगा 21 अप्रैल 2024 को होने वाला है। तो कमर कस लीजिए, जो भी बच्चे अप्लाई करने वाले हैं तो भाई तैयारी में आप लग जाइए। 21 अप्रैल 2024 को आपका एग्ज़ाम होगा संडे को, ठीक है। Exam Date आपको क्लियर हो चुका है। अब आगे बात करते हैं हम आपकी एज के बारे में। दोस्तों अप्लाई करने के लिए आपकी उम्र सीमा क्या होना चाहिए, सबसे मेन बात है, इसके बिना तो कुछ भी नहीं है। यदि आपकी एज नहीं होगी तो आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, एनडीए के लिए अप्लाई करने के लिए आपकी एज 2 जुलाई 2005 से लेके 2 जुलाई 2005 से लेके 1 जुलाई 2008 के बीच होना चाहिए। दोस्तों जिन्हों का भी डेट ऑफ बर्थ इस क्राइटेरिया के बीच है वो अप्लाई कर सकते हैं एनडीए फर्स्ट में। तो मिला लीजिए 2 जुलाई 2005 से पहले के नहीं होने चाहिए। आप आसान भाषा में हम आपको समझा दें, 2 जुलाई 2005 से पहले के नहीं होने चाहिए, 1 जुलाई 2008 के बाद के नहीं होने चाहिए। जिन्हों का भी दोस्तों डीओबी इस क्राइटेरिया के बीच होगा, डेट ऑफ बर्थ होगी, वो 100% इस बार एनडीए फर्स्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे, योग्य हैं। ठीक है, एनडीए में अप्लाई करने के लिए आप ट्वेल्थ पास हैं अप्लाई कर सकते हैं, या अपेयरिंग है आप भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आपकी एजुकेशन हम आपको समझा देते हैं। कुल मिलाकर दोस्तों ये पोस्ट आती हैं इसमें 400, ठीक है, साल में दो बार दोस्तों वैकेंसी आती है एनडीए की, 400 पोस्ट होती हैं, जिसमें कि सबसे ज़्यादा दोस्तों आर्मी की होती हैं 208, ठीक है, नेवी की 42 होती हैं, एयरफोर्स की 120 आती हैं और एनए की नेवल एकेडमी की दोस्तों 30 होती हैं। तो सबसे ज़्यादा आर्मी की होती हैं। यदि आप आर्मी के लिए अप्लाई करते हो तो टेन प्लस टू पास होने चाहिए, अपेयरिंग होने चाहिए, अप्लाई कर सकते हैं। इलेवंथ क्लास में हो, ट्वेल्थ क्लास में अप्लाई कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, इसमें एक ज़रूरी बात है, आपने बारे में किसी विषय से की हो या कर रहे हो, arts, commerce, biology, any stream, आप आर्मी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, इतनी सी बात आप क्लियर समझ चुके हो। आगे बात करते हैं दोस्तों, यदि आप नेवी, एयरफोर्स या एनए के लिए अप्लाई करते हो तो दोस्तों बारहवीं पास होने चाहिए या अपेयरिंग होने चाहिए, इलेवंथ क्लास में और ट्वेल्थ क्लास में या पास कर लिया आपने, ठीक है। और आपके पास दोस्तों पीसीएम होना कंपलसरी है दोस्तों, फिजिक्स एंड मैथ सब्जेक्ट आपके पास होगी, कुल मिलाकर साइंस सब्जेक्ट आपके पास होगा तो आप तभी अप्लाई कर पाएंगे नेवी के लिए, एयरफोर्स के लिए, एनए के लिए। ठीक है, तो एनए में अप्लाई करने के लिए दोस्तों केवल मेल ही अप्लाई कर सकते हैं, बाकी इन तीनों पोस्टों में दोस्तों मेल फीमेल वो दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो आपके पास साइंस सब्जेक्ट होना ज़रूरी है दोस्तों, कंपलसरी है। फिजिक्स एंड मैथ सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए बारहवीं क्लास में, और आपका एज साढ़े सोलह साल से लेकर साढ़े उन्नीस साल के बीच होना चाहिए। ठीक है, आसान भाषा में हमने आपको समझा दिया है। यदि कुछ भी समझ में नहीं आता तो नीचे कमेंट कर देना। कुल मिलाकर 400 पोस्ट होंगी, जो कि दिसंबर में दोस्तों नोटिफिकेशन आएगा। तो आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन अच्छी तरह से क्लियर हो चुका है। बाकी दोस्तों आपका नोटिफिकेशन भी दिसंबर को आ जाएगा, डिक्लेयर कर दिया जाएगा यूपीएससी की तरफ से। और लास्ट डेट है उसका दोस्तों 9 जनवरी रहने वाला, अंतिम तिथि 21 तारीख को दोस्तों 21 अप्रैल 2024 को एनडीए फर्स्ट का एग्जाम होगा। ठीक है, बाकी एज आपका साढ़े सोलह साल से लेकर साढ़े उन्नीस साल के बीच होना चाहिए। कमेंट करके बताइए कि आपका डीओबी क्राइटेरिया कितना है। जो हमने डीओबी बताया दोस्तों वो उतना होना चाहिए आपका, तभी आप एनडीए फर्स्ट के लिए योग्य हैं, अप्लाई कर सकते हैं। ठीक, अच्छी तरह सब कुछ क्लियर कर दिया है। अब जो भी आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट कर देना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर जरूर कर देना। चैनल पर नए हो पहली बार आए हो तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। आप तैयारी करते रहो, अपना ख्याल रखो। Jai Hind Jai Bharat.